Hello, नमस्ते। हमने बात की थी डिक्लेरेशंस के बारे में। पिछली कुछ वीडियोस में मैंने आपके साथ अपनी सक्सेस स्टोरीज भी शेयर की हैं जो आई थी मेरी डिक्लेरेशन नोटबुक से। मैंने जो जो अपनी डिक्लेरेशन बुक में लिखा था वही वही हुआ था। तो हम एक और वीडियो में बात करेंगे किस तरह से आप अपनी declarations starting of the month में कर सकते हैं। लेकिन दूसरी इंपॉर्टेंट चीज, उससे भी पहले आपको क्या करनी है कि जो मंथ जा रहा है, जैसे अभी अक्टूबर जा रहा है, तो आपको ग्रेटिट्यूड भी लिखना है। ग्रेटिट्यूड अगर आप एवरी डे बेसिस पे लिखते हो then it's very good, लेकिन मैं फिर भी आपको सजेस्ट करूंगी तीन से चार मिनट आप अपने पूरे thirty days thirty one days को तो दे सकते हैं ना, उस ब्यूटीफुल मंथ को दे सकते हैं। तो आज मैं एग्जाम्पल शेयर करूंगी किस तरह से मैं मैंने लिखा है ग्रेटिट्यूड अक्टूबर के लिए, और इससे आपको कुछ आइडियाज लग जाएंगे किस तरह से आप भी अपना ग्रेटिट्यूड अक्टूबर मंथ के लिए लिख सकते हो। दूसरे आने वाले वीडियो में आपको पता चल जाएगा किस तरह से आपको अपने नवंबर मंथ की स्टार्टिंग करनी है अपने डिक्लेरेशन डायरीज के साथ। सो, ये मेरी है ग्रेटिट्यूड डायरी और ये मेरी है डिक्लेरेशन डायरी। अब don't get confuse with the colours. मैं हर डायरी, जितनी डायरीज ली थी, मैं सबका अलग अलग कलर लेना चाहती थी so that I can easily identify कि कौन सी डायरी कौन सी है। लेकिन there is nothing to do with the colours कि भाई ग्रेटिट्यूड वाली येलो होनी चाहिए या डिक्लेरेशन वाली ब्राउन होनी चाहिए, ऐसा कुछ भी नहीं है। कलर्स do matter, but अभी जो मैंने डायरीज लगाई हुई है अलग अलग चीजों के लिए, I did not consider that. ठीक है, तो अभी हम एग्जाम्पल शेयर करेंगे। तो मैंने लिखा है thank you October, you brought so much learning for me. अभी क्या होता है, अगर हमने कुछ टेंजिबल नहीं देखा जो हमने अक्टूबर की डिक्लेरेशन में लिखा था और अभी वो हुआ हो, या फिर आ, हमने इससे पहले कभी लिखा ही नहीं डिक्लेरेशन, फिर भी ऐसा मत सोचिए कि आपको ग्रेटिट्यूड लिखने की जरूरत नहीं है। There are things you can still write in gratitude. तो अभी मैं आपको एग्जाम्पल्स अपनी दे रही हूँ जो मैंने लिखा है, उसके बाद हम कुछ चीजें और डिस्कस करेंगे जो आप अपने gratitude for the previous month में लिख सकते हैं। So thank you October, you have supported me on every step during the month. Thank you October, you are full, you were full of guidance. Thank you um, October for completing number of tasks which have been pending for so long. तो अक्टूबर में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हुई जो बहुत समय से मैं सोच रही थी करने के लिए, मैं उनको प्रायोरिटाइज नहीं कर पाई या फिर उनको कंप्लीट नहीं कर पाई थी जो मैंने अक्टूबर मंथ में की थी। तो इस वजह से मैंने ये लिखा है।
फिर मैंने कुछ स्पेसिफिक्स लिखे हैं जो मैंने डिक्लेरेशन में नहीं लिखे थे, लेकिन अक्टूबर मंथ का गिफ्ट था मेरे लिए कि वो चीज़ें मेरे मेरे साथ हुई, तो मैंने कुछ स्पेसिफिक्स लिखे जो पर्सनल हैं, I can not share here. उसके बाद मैंने लिखा है thank you October for bringing abundance in my life the whole month. मैं आपको एक छोटी सी स्टोरी शेयर करना चाहती हूँ अबंडेंस के बारे में और माइंडसेट के बारे में भी। कुछ समय पहले क्या होता था, अगर मेरे हस्बैंड ग्रॉसरी शॉपिंग करना चाहते हैं और मैं उनको एक लिस्ट देती हूँ कि ये ये चीज़ें हमें चाहिए, और मैं क्वांटिटी नहीं लिखती थी। जैसे अगर सब्जी लेने जा रहे हैं तो मैं क्वांटिटी नहीं लिखती थी कि वन के जी चाहिए ये टू के जी चाहिए। I thought this is like वो तो uh, खुद को ही पता ही होता है कि कितनी सब्जी हमें लगेगी। लेकिन ऐसा नहीं था, क्योंकि मैं ज़्यादा टाइम किचन में स्पेंड करती हूँ तो मुझे पता है कि हमारी फैमिली के लिए कितना कुछ चाहिए होता है, कितनी क्वांटिटी चाहिए होती है। तो अक्सर मेरी वो जब घर पे आते सामान लेके, मेरा कभी कभी उनके साथ आर्ग्यूमेंट होता था कि आप हमारी फैमिली को जितना चाहिए, ये सब्जी वेस्ट होती है, आप उतना ही क्यों नहीं लाते हो, क्योंकि अगर हम वेट करते हैं पूरे वीक की तो वो सब्जी तब तक खराब हो जाती है सेकेंड टाइम बनाने में, तो आप उतनी क्वांटिटी क्यों नहीं देख कर लाते। लेकिन अभी जो मेरा माइंडसेट है वो इस तरह से हुआ कि मैंने उसको रिकॉग्नाइज किया कि कितना बैड पैटर्न था मेरा। मैं घर में आई हुई ज्यादा चीज को अबंडेंस ना देखकर ये देखती थी कि मनी वेस्ट हो गई। तो this is where we need to make little corrections, कि जब हम वो छोटी छोटी चीजों को ऑब्जर्व करते हैं, उनको रिफ्लेक्ट करते हैं उनके ऊपर कि क्या था, क्या होना चाहिए था, और फिर करेक्ट करते हैं, तो हमारी लाइफ में किस तरह से चीजें होने लगती हैं। अब इससे मुझे ये लर्निंग मिली कि मुझे उनको बताना चाहिए कि मुझे इतने पीसेस चाहिए। कई बार कुछ चीजें काउंटिंग में किलोग्राम्स में नहीं बता सकते, तो मैं उनको काउंटिंग में बताती हूँ कि इतने पीसेस मुझे इस चीज के चाहिए, इस सब्जी के चाहिए। और इससे उनको भी धीरे धीरे एक्सपीरियंस हो रहा है कि हाँ, हमें अगर वहां पे नहीं लिखा है तो this is how much we use in a month, right. तो uh, मैंने यहाँ पे लिखा है कि thank you for bringing abundance in my life the whole month. अब इसमें ज़रूरी नहीं है कि आप सोचो कि मुझे तो एक्स्ट्रा मनी कोई, तो अगर आपके घर में अनाज है, आपके घर में किचन में पेंट्री में खाने का सामान है, तो ऑब्वियसली आपको अबंडेंस मिल रही है, ठीक है। तो उसके बाद मैंने लिखा है thank you for making every day like a celebration, thank you for healthy body for the whole month, thank you for healing the whole month, healing me inside outside the whole month, thank you for connecting me to my loved ones the whole month, thank you for posit positivity the whole month. तो इस तरह से thank you for being the month of implementation. जैसे मैंने आपको पहले बताया, मेरे काफ़ी रुके हुए काम हुए। Thank you for, फिर मैंने कुछ स्पेसिफिक चीज़ के लिए thank you करा है। Thank you October for making everything quick for me. कुछ चीज़ें हुई जो बहुत क्विकली हुई, more than like faster than expected. Thank you for all the wisdom in the month of October.
Thank you October for all the new purchases. तो न्यू परचेजेस को कभी भी खर्चे के रूप में नहीं देखना चाहिए, न्यू न्यू परचेजेस को सेलिब्रेट करना चाहिए। कई बार हम पर न्यू परचेजेस प्लान्ड नहीं होती, you just have to do it. For example, आपके किचन का स्टोव खराब हो गया तो ऑब्वियसली आप कुक नहीं कर पाओगे, you have to go and buy the new one. तो उस केस में हमें ये नहीं रोना रोना है कि हमारा कुकटॉप खराब हो गया, हमें ये सेलिब्रेट करना है कि ओ मेरा इधर ध्यान ही नहीं गया, universe wanted to have new cook stove for me. ठीक है, तो इस तरह से हमने अपनी छोटी छोटी करेक्शंस करनी है माइंडसेट में। Thank you for beautiful family moments. So इस तरह से मैंने अक्टूबर के लिए अपना ग्रेटिट्यूड किया है। और उसके बाद uh, मैंने नीचे थोड़ा सा छोटा सा ऐसे लवली नोट लिखा है, if you can see it, ऐसे love love you and blessings के लिए thank you करके अपना नाम लिखा है, साइन किए हैं और लव हार्ट बनाया है। You can go as creative as you want. और हाँ, एक चीज़ और मैं बताना भूल गई, जब मैंने स्टार्ट किया था ग्रेटिट्यूड तो मैंने उसके ऊपर इसका हेडिंग लिख के gratitude for October twenty twenty-two and then date and time भी डाला है। This will really help you when you go back in your diaries and check. अभी ये चीज़ें हुई जो मैंने लिखी हैं, आप अपनी फाइव एरियाज में, लाइफ के फाइव एरियाज में देख सकते हैं। अगर आपको कोई भी पॉइंट ग्रेटिट्यूड का नहीं दिखा, आपने सांस ली, अब जीवित हो पूरे मंथ, आपकी पूरी फैमिली जीवित है, सांस ले रही है अच्छे से, हेल्दी रही है, that is a biggest reason to say thanks. आपकी अगर सबसे बोलबानी है, अगर आपके कुछ कॉन्फ्लिक्ट्स भी हुए हैं उस मंथ, फिर भी you are together under one roof, that is another reason to say thanks. अगर आपने कोई सर्विसेज ली हुई हैं, फोन है, इंटरनेट है, कोई और गार्डनिंग सर्विसेज है, कोई भी सर्विसेज आपने बाहर से ली है, वो हुई है पूरा मंथ, मेड है, कोई भी हेल्प है तो वो हुई है, that is another reason to say gratitude. पूरा मंथ आपके पास बिजली रही है, आपके पास वेदर के अनुकूल कपड़े रहे हैं, वेदर के अनुकूल शेल्टर रहा है, सिर पर छत है, तो हमें ग्रेटिट्यूड देना बनता है। तो, तो हम सिर्फ टेंजिबल चीजें देखते हैं कि हाँ मैंने ये डिजायर की थी कि मुझे दस लाख रुपए मिल जाए, पंद्रह लाख रुपए मिल जाए, ये मिल जाए, वो नहीं मिला तो there is, मेरी विश नहीं पूरी हुई, there is no reason to say gratitude. जितना आप अपने अंदर करुणा रखेंगे, जितना आप कंपैशन रखेंगे, जितना आप विश्वास रखेंगे, जितना आप thanks करेंगे, बिलीव मी, जो चीजें आपने मांगी हैं वो भी मिलेंगी, जो चीजें आपने सोचा नहीं लेकिन सबकॉन्शियस को मालूम है इसको चाहिए, या फिर ये चीज इनको खुश करती है, it makes her feel better, you will attract that.
So I hope इससे आपको आइडियाज मिले होंगे किस तरह से आप अपने अक्टूबर को अच्छे से अलविदा कह सकते हैं, thanks कर सकते हैं और नेक्स्ट ईयर उसके ब्यूटीफुल मंथ बनने के लिए तैयारी अभी से कर सकते हैं, क्योंकि जिस तरह से आपने अक्टूबर को इस बार ट्रीट किया, विदा किया, उसी तरह से आपका नेक्स्ट ईयर अक्टूबर आएगा। तो I hope there are some takeaways, there are some good pointers आप इस वीडियो से लर्न कर कर पाए। अगर कर पाए, ट्राई किया, वर्क किया, प्लीज प्लीज वीडियो के कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिए कि हम सभी और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को हेल्प कर पाएं। और ऑल्सो ये ग्रेटिट्यूड सिर्फ अक्टूबर मंथ तक का नहीं है, अगर आप किसी और मंथ इस वीडियो को देख सकते हैं, देख रहे हैं, तो आप अक्टूबर की जगह उस मंथ का नाम लिखकर अपना जो ग्रेटिट्यूड है वो डाल सकते हैं। Uh, मैं ट्राई करूंगी कि कुछ स्टैंडर्ड अफर्मेशंस आपके लिए बनाऊं अक्टूबर के ग्रेटिट्यूड के लिए और नवंबर के लिए, जर्नल जो आप सभी लोग सुन पाएं और देख पाएं और उसको अपनी राइटिंग बुक बुक में लिख पाएं। I'll try to put that video before uh, the month ends and before November starts. और uh, अगर आप uh, किसी रीजन से नहीं लिख पाए तो ज्यादा से ज्यादा उन अफर्मेशंस को कान में लगाकर आप सुनिए कि अक्टूबर को आप अपने दिल से और नवंबर को welcome कीजिए। मिलती हूँ एक और वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते।